दो कप चने की दाल से आप बनाएँ इतना टेस्टी और लजीज और हेल्दी नाश्ता कि सभी का मन खा करके खुश हो जाएगा। यकीन मानिए, बच्चे बड़े सभी को ये नाश्ता पसंद आने वाला है। और इसके साथ खाने के लिए ग्रीन चटनी की रेसिपी भी मैं दूँगी और घर पर हेल्दी तरीके से मेयोनीज की रेसिपी भी मैं बताऊँगी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। हेलो गाइस, आज मैं आप सभी के लिए चने की दाल और चावल से बनने वाला हेल्दी नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं आप सभी को दिखा दूँ यहाँ पर। दो कप मैंने चने का दाल लिया है। किसी भी कप या कटोरी या गिलास को सेट कर लीजिए। मैंने यहाँ गिलास से नापा है। कप से नापेंगे तो उतना ही है। तो दो कप मैंने चने का दाल लिया है और इसी गिलास से मैंने एक गिलास चावल लिया है। चावल रेगुलर जो आप घर में खाते हो वही चावल हमें ले लेना है। सबसे पहले इसे अच्छे से धो करके यानी वॉश करके हम ले लेंगे और इसे ओवरनाइट के लिए भी आप पानी में सोख करके रख सकते हो या फिर आप पाँच छः घंटे के लिए भी इसे रख देंगे तो ये अच्छे से फूल जाएगा। दोनों को एक साथ मैंने धो करके एक ही बर्तन में डाल दिया है। बाद में हमें ग्राइंड ही करना है इन दोनों को एक साथ। इसमें पानी डाल करके ओवरनाइट के लिए मैं छोड़ दूँगी, ये फूल जाएगा तो सुबह इसे मैं पीस लूँगी। और किसी खुले बर्तन से ही इसे ढकिएगा, यानी जाली से या किसी छलनी से ही ढकिएगा इसे, क्योंकि गर्मियों का दिन है तो इसमें महक यानी स्मेल ना आने पाए, इस बात का ध्यान रखिएगा। सुबह देखिए इसे दो तीन पानी मैंने अच्छे से फिर से वॉश कर लिया है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इस तरीके का बैटर मैंने तैयार कर लिया है। देख लीजिए बैटर हमारा इसी तरीके का होना चाहिए ये नाश्ता बनाने के लिए। तो इसी तरीके का गाढ़ा बैटर हमें पीस करके ग्राइंडर में तैयार कर लेना है। अब चलिए बैटर तो हमारा तैयार हो गया है। फटाफट से इसके साथ खाने के लिए चटनी की रेसिपी आप सभी को मैं बता देती हूँ। एक कप मैंने धनिया लिया है और उसमें अपने स्वाद के अनुसार चार पाँच मैंने मिर्ची काट करके डाल दिया है। तीखा आपको चटनी में जितना पसंद हो उस हिसाब से हरी मिर्च यहाँ डाल सकते हैं। दस बारह कली लहसुन डाल दिया है। यकीन मानिए दोस्तों, ये ग्रीन चटनी इस रेसिपी के साथ बहुत ही फिट बैठता है और बहुत ही यमी और टेस्टी लगता है। स्वाद अनुसार मैंने इसमें नमक डाल दिया है और एक टेबल स्पून के जितना जीरा डाल दिया है। आधा छोटा चम्मच मैंने चिली फ्लेक्स भी डाल दिया है और आधा छोटा चम्मच मैंने काला नमक भी डाल दिया है। अब इसमें हमारी चटनी लंबे टाइम तक ग्रीन रहे, इसके लिए हमें क्या डालना ज़रूरी है? तो दो से तीन चम्मच के जितना मैंने फ्रेश ताज़ा दही डाल दिया है। इससे आपके चटनी में एक तो ग्रीनपन लंबे टाइम तक रहेगा और इससे स्वाद भी चटनी का बहुत ही उम्दा और खुल करके आएगा। ये ग्रीन चटनी वाकई में बहुत स्वादिष्ट बनती है तो इस तरीके की चटनी ज़रूर बनाइएगा।
अब यहाँ पर फटाफट से म्योनीज बना लेते हैं। तो दो मीडियम साइज़ के मैंने आलू बॉयल करके लिए थे और दो तीन कली लहसुन इसमें डाल दिया है और घर की फ्रेश ताज़ी मलाई एक बड़ा चम्मच मैंने डाल दिया है। एक चौथाई कप मैंने दूध डाल दिया है। तो पहले इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। तो देखिए दूध और मलाई डाल करके मैंने ग्राइंड कर लिया है। उसके बाद एक छोटा चम्मच पिज़्ज़ा हर्ब्स डाल दिया है और नमक स्वाद के अनुसार डाल दिया है। आधा छोटा चम्मच के जितना नमक डाल दिया है। मार्केट जैसा म्योनीज हमारा घर पर बन करके तैयार हो, इसके लिए मैंने यहाँ लिया है चुटकी भर के जितना अजीनोमोटो और एक टेबल स्पून मैंने विनेगर डाल दिया है। अगर अजीनोमोटो आप सभी को नहीं मिलता है तो विनेगर ही डाल कर बना लीजिएगा म्योनीज, उससे भी अच्छा टेस्ट आता है। क्योंकि मुझे भी काफ़ी दिक्कत से मिला, मेरे हस्बैंड किसी दुकान से ले आए थे किसी, क्योंकि काफ़ी दुकान पर पता किया तो अजीनोमोटो कहीं नहीं मिला मुझे, इसलिए परेशान मत होइएगा, विनेगर डाल करके ही म्योनीज घर पर अच्छे से बना सकते हैं। और देखा ना आप सबने, आलू डाल करके म्योनीज हमारा टेस्टी सा बन करके तैयार हो गया। यकीन मानिए आप बॉयल आलू डाल करके दूध और मलाई से ही बहुत अच्छा बना सकते हैं म्योनीज घर पर ही। और यकीन मानिए दोस्तों, इसका टेस्ट भी बिल्कुल मार्केट जैसा ही आता है। और इसमें घी तेल का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया है, तो ये बहुत ही हेल्दी म्योनीज है। तो इसे इस तरीके से म्योनीज ज़रूर घर पर बनाइएगा। चलिए फटाफट से हम बना लेते हैं अपना नाश्ता। तो देखिए तवे को अच्छे से गर्म कर लिया है। तवा जब अच्छे से गर्म हो गया है तो मैंने पोंछ लिया है और एक छोटा सा मैंने बना करके साइड में रख दिया है। फिर उसके बाद एक बड़ा सा मैंने दो कलछुल डाल दिया है बैटर और इस तरीके से फैला लेना है और दोनों साइड हमें सेक लेना है। वापस से मैंने पहले वाले साइड पलट दिया है। फिर उसके बाद अब इसके ऊपर से प्याज इस तरीके से लंबे स्लाइस में मैंने काट करके रखा था, वो लगा दिया है। प्याज अपने क्वांटिटी के अनुसार आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको पसंद हो खाना। और खूब सारा इसके ऊपर से पनीर ग्रेट कर देना है। और बच्चों को, बड़ों को जो आजकल सबसे ज़्यादा प्रिय है वो है चीज़। इसके ऊपर मैंने इस तरीके से चीज़ को ग्रेट करके डाल दिया है। यकीन मानिए दोस्तों, इस तरीके से सुबह ब्रेकफास्ट में जब आप प्लेट में सबको देंगे खाने के लिए, सभी खुश हो जाएँगे। और ये हेल्दी तरीके से है क्योंकि इसे हमने चने की दाल और चावल से बना करके तैयार किया है। और चीज़ तो सभी को पसंद आता है, मन चाहे अनुसार आप इसके ऊपर से पनीर और चीज़ को ग्रेट करके डाल दीजिए। चिली फ्लेक्स छिड़क दिया है, उसके बाद पिज़्ज़ा हर्ब्स छिड़क देंगे और नमक थोड़ा सा छिड़क देंगे। मिक्स पिज़्ज़ा हर्ब्स में भी नमक होता है और चीज़ में भी नमक होता है। और इसको सेकने के लिए मैंने सॉल्टेड बटर का भी इस्तेमाल किया है, तो उसी हिसाब से आप नमक इसके ऊपर से डालिएगा। और हाँ, बैटर में भी मैंने एक चम्मच नमक को मिक्स किया था, तो उसी अनुसार नमक आप यहाँ पर एडजस्ट कर लीजिएगा। सभी चीज़ें डालने के बाद दो से तीन मिनट के लिए कवर कर देना है एक थाली से। उसके बाद लीजिए, नाश्ता हमारा बन कर के है तैयार। और इस नाश्ते को मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पर ही बनाया है ताकि नीचे से ये जले नहीं, अच्छे से क्रिस्पी हो। बस इस बात का ध्यान रखिएगा, लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इस नाश्ते को आप तैयार करिएगा बना करके। और मन चाहे पीस में इसे कट करिए और सभी के प्लेट में परोस दीजिए। इसी तरीके से मैंने दूसरा भी अपना बना लिया है चीला और उसके ऊपर से लगाएंगे बटर। दोनों साइड से सेक लेंगे बटर लगा करके। दोनों साइड से सेकने के बाद प्याज लगा देंगे खूब सारा और paneer, cheese, chilli flakes, mix pizza herbs और नमक, ये सभी डाल करके फिर से कवर करके दूसरा भी मैंने बना करके तैयार कर लिया है। और पिज़्ज़ा कटर से इसे तिकोने शेप में काट करके मैंने तैयार कर लिया है। और ये लीजिए दोस्तों, हेल्दी सुपर टेस्टी दो कप चने के दाल से बना हेल्दी चीला बन करके तैयार है हमारा खाने के लिए। और उसके साथ खाने के लिए मैंने परोस लिया है हरे धनिए की चटनी और मेयोनीज। यकीन मानिए दोस्तों, ये नाश्ता आपको इतना पसंद आएगा। एक बार मेरे कहने पर ये नाश्ता बना करके अपने फैमिली को खिला करके देखिए, नहीं पसंद आए तो कहिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी आप सबको कैसा लगा। आप सभी को इनमें से कौन सी रेसिपी ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, चीले की या फिर चटनी या फिर मेयोनीज की। तो मिलते हैं दोस्तों एक नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए अपने शशि को दीजिए इजाज़त। और मेरे चैनल को अगर आप सबने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, भूलिएगा नहीं। मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।